Hey guys, welcome to success Dilip. मैं दिलीप कुमार, स्वागत है आपका इस वीडियो में। तो दोस्तों, एक बहुत अच्छी खासी रिक्रूटमेंट आउट की गई है NIT Rourkela से, यानी कि national institute of technology Rourkela से टोटल परमानेंट जॉब्स की वैकेंसीज आउट की गई है, जैसे कि ऑल इंडिया के कैंडिडेट इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। ये एक बहुत अच्छी खासी अपॉर्चुनिटी है। इस तरह की जब भी वैकेंसीज आती है एनआईटी से या फिर आईआईटी से, आईएसएम से, C I S C I S R से, वैकेंसी भी अच्छी खासी होती है। यहाँ पर भी बहुत अच्छी खासी है, डेढ़ सौ लगभग वैकेंसीज निकाली गई है और वो भी परमानेंट जॉब्स के लिए, आईटीआई, Diploma, डिग्री और ट्वेल्थ पास वालों के लिए भी ग्रेट अपॉर्चुनिटी है गाइस। तो इस सब में एलिजिबल होते हैं तो ज़रूर अप्लाई करना। कंपटीशन कम होता है, सिलेक्शन होने का चांस बहुत ज़्यादा होता है और सैलरी की तो मत पूछो यार, बहुत ज़्यादा सैलरी मिलती है। ओ तो ये सब नोटिफिकेशन रिलीज़ की गई है। चलिए detail notification wise A to Z process बताएंगे, क्या क्वालिफिकेशंस होगी, पोस्ट क्या होने वाला है, कैसे सिलेक्शंस होती है यहाँ पर। तो डिटेल में वीडियोस को देखना ताकि आपकी कोई भी डाउट है वो मिस ना हो पाए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इससे पहले रिक्वेस्टेड होगी, प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें एंड चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कर लें, क्योंकि government job and private job से रिलेटेड अपडेट। सो गाइस, ये है official notification national institute of technology Rourkela. ये advertisement recruitment non teaching post है, क्योंकि एनआईटी है तो यहाँ पर जो वैकेंसीज निकाली गई है ग्रुप सी लेवल की ही पोस्टें होती है, नॉन teaching की पोस्टें आउट की गई है। एक से लेकर पे लेवल बहुत ही हाई रहने वाला है, जिसकी जो फॉर्म है गाइस आप ऑनलाइन फिलअप कर सकते हैं। अब देखो यहाँ पर टोटल की जो वैकेंसी रिलीज़ की गई है, यानी कि टोटल उन्नीस प्रकार की वैकेंसीज है, उन्नीस तरह की पोस्टें रिलीज़ की गई है। और मैं बता चुका हूँ एक सौ डेढ़ सौ लगभग पोस्टें यहाँ पर आउट की गई है। पे लेवल देखो यार, क्या फोर्टीन तक की पे लेवल यहाँ पर रखी गई है। चलिए सबसे पहले पोस्ट देख लो, लाइब्रेरियन की पोस्ट है, उसके बाद प्रिंसिपल साइंटिफिक ऑफिसर्स, उसके बाद superintending engineer, deputy registrar registrar, senior scientific officer, senior executive engineer, उसके बाद साइंटिफिक ऑफिसर्स के लिए एस ए एस ऑफिसर्स में निकाली गई है, असिस्टेंट रजिस्ट्रार के लिए medical officer, superintendent, technical assistant. अब जो पोस्टें होती हैं ना ये सब आपको यहाँ एलिजिबल होंगे। ये सब में हाईएस्ट क्वालिफिकेशन चाहिए। टेक्निकल असिस्टेंट की वैकेंसी है, जूनियर इंजीनियर की रिक्रूटमेंट है, S A S assistant, librarian and information assistant, जून सीनियर असिस्टेंट, फिर junior assistant, senior technician and technician. तो ये सब पोस्टें की वैकेंसीज है निकाली गई है। कैटेगरी वाइज आप देख लेना किसके लिए कितनी है। मैं बहुत फास्टली थोड़ा सा ऊपर वाले को क्वालिफिकेशंस बताऊंगा। देख सकते हैं लाइब्रेरियन की सैलरी डेढ़ लाख से स्टार्टिंग ही, एक लाख बयालीस हज़ार से स्टार्टिंग सैलरी है, छप्पन ईयर एज लिमिट है। इसमें मास्टर डिग्री मांगी जाती है और कुछ एक्सपीरियंस भी होती है, क्योंकि फोर्टीन पे लेवल है यार इसमें। प्रिंसिपल की वैकेंसीज है, सेम क्वालिफिकेशन है, सेम नहीं, बी बीटेक इसमें मांगी गई है, M C A with sixty percent के साथ पंद्रह साल की एक्सपीरियंस है और एक लाख बयालीस हज़ार सैलरी मिलने वाली है।
सुपरिटेंडेंट जो इंजीनियरिंग है उसके लिए एक लाख तेईस हज़ार सैलरी मिलने वाली है। बी बीटेक सिविल इंजीनियरिंग वाले इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। पाँच साल की एक्सपीरियंस यहाँ पर लगभग लगभग पंद्रह साल की एक्सपीरियंस सब चीज़ में मांगी जाती है। डिप्टी रजिस्ट्रार में अठहत्तर हज़ार से स्टार्टिंग सैलरी है। मास्टर डिग्री चाहिए विद फिफ्टी फाइव परसेंट, नौ ईयर की रिलेवेंट एक्सपीरियंस यहाँ पर चाहिए। Next vacancy senior scientific officer अठहत्तर हज़ार आठ सौ से सैलरी स्टार्टिंग है, पचास साल एज लिमिट है। B B tech M S C कर रखी है या फिर एम सी ए डिग्री, आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। पाँच साल की एक्सपीरियंस। सीनियर एग्जीक्यूटिव इंजीनियर्स में अठारह अठहत्तर हज़ार से सैलरी स्टार्टिंग है, एज फिफ्टी है। बी बीटेक सिविल इंजीनियर वाले अप्लाई कर सकते हैं, पाँच साल की आपके पास एक्सपीरियंस मांगी गई है। नेक्स्ट वैकेंसी साइंटिफिक ऑफिसर्स के लिए छप्पन हज़ार से एक लाख सतहत्तर हज़ार सैलरी है, एज अठारह से पैंतीस साल। अब यहाँ से ध्यान से सुनना स्टूडेंट, अठारह से पैंतीस साल के स्टूडेंट इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। बी बीटेक एमएससी कर रखी है या फिर एमसीए कर रखी है तो आप बिल्कुल फॉर्म फिलअप कर सकते हैं, कोई भी एक्सपीरियंस की डिमांडेड नहीं की गई है। नेक्स्ट वैकेंसी स्टूडेंट एक्टिविटी जो एस एस ऑफिसर्स के लिए एज अठारह से पैंतीस, छप्पन हज़ार से लेकर एक लाख सतहत्तर, इसमें मास्टर डिग्री मांगी जाती है तो आप एलिजिबल हैं। नेक्स्ट वैकेंसी आ जाती है फिर से असिस्टेंट रजिस्ट्रार, इसमें भी छप्पन हज़ार एक सौ से सैलरी स्टार्टिंग, अठारह से पैंतीस साल एज लिमिट है, मास्टर डिग्री इसमें भी मांगी जाती है। अब नेक्स्ट वैकेंसीज यहाँ पर रखी गई है जो कि मेडिकल ऑफिसर, तो भैया मेडिकल ऑफिसर थे तो एमबीबीएस की डिग्री चाहिए। उसके बाद आ जाते हैं यहाँ पर सुपरिटेंडेंट की वैकेंसी है, पैंतीस हज़ार चार सौ से लेकर एक लाख चौबीस हज़ार के बीच में सैलरी होगी, अठारह से तीस साल एज लिमिट है। फर्स्ट क्लास बैचलर डिग्री के स्टूडेंट इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, मास्टर डिग्री कर रखे हैं तो बेटर है, आप बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं। कंप्यूटर की नॉलेज होनी चाहिए। टेक्निकल असिस्टेंट, ध्यान देना आप, टेक्निकल असिस्टेंट की वैकेंसी है, पैंतीस हज़ार चार सौ से लेकर एक लाख चौबीस, एक लाख बारह हज़ार सैलरी मिलेगी, अठारह साल से लेकर तीस साल एज लिमिट है। फर्स्ट क्लास की बी बीटेक एम सी ए कर रखी है तो अप्लाई कर सकते हैं, या फिर फर्स्ट क्लास के Diploma इंजीनियरिंग आपने कर रखी है, फील्ड एक्सेलेंट एकेडमिक रिकॉर्ड, तो भी अप्लाई कर सकते हैं। यानी कि यहाँ पर Diploma एलिजिबल है और बी बीटेक कर रखी है तो भी आप इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं टेक्निकल असिस्टेंट में। नेक्स्ट वैकेंसी जूनियर इंजीनियर की है। जूनियर इंजीनियर पैंतीस हज़ार चार सौ से लेकर एक लाख बारह हज़ार सैलरी, अठारह से तीस साल एज लिमिट है। बी बीटेक सिविल इंजीनियर वाले अप्लाई कर सकते हैं, या फिर आपने Diploma कर रखी है सिविल इंजीनियरिंग में तो भी आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। ओके, नेक्स्ट है एस एस असिस्टेंट पैंतीस हज़ार चार सौ से सैलरी वाली, इसमें बैचलर डिग्री मांगी जाती है एंड फिजिकल एजुकेशन के साथ। उसके बाद next vacancy library and information assistant, इसमें जो वैकेंसी है इसमें भी बैचलर डिग्री चाहिए या फिर आपने Diploma कर रखी है पीजी तो वो भी एलिजिबल है। सीनियर असिस्टेंट पच्चीस हज़ार पाँच सौ से लेकर इक्यासी हज़ार एक सौ सैलरी मिलेगी, अठारह से तैंतीस साल एज लिमिट है। इसमें ट्वेल्थ पास मांगी जाती है, कुछ टाइपिंग स्पीड होती है thirty five word per minute computers में। नेक्स्ट वैकेंसी जूनियर असिस्टेंट में, यहाँ पर भी ट्वेल्थ पास मांगी जाती है, इक्कीस हज़ार सात सौ से लेकर उनहत्तर हज़ार एक सौ वाली आपकी पे लेवल जॉब्स होने वाली है, अठारह से सत्ताईस साल एज लिमिट है। नेक्स्ट वैकेंसी सीनियर टेक्नीशियन, अब आईटीआई स्टूडेंट ध्यान देना, सीनियर टेक्नीशियन की वैकेंसी है, पच्चीस हज़ार पाँच सौ से लेकर इक्यासी हज़ार की सैलरी रहेगी। अठारह से तैंतीस साल एज लिमिट है। इसमें ट्वेल्थ पास अगर आपने साइंस सब्जेक्ट से कर रखी है विद सिक्सटी परसेंट मार्क्स तो बिल्कुल आप अप्लाई कर सकते हैं। अदरवाइज यहाँ पे twelfth pass from ITI pass out होना चाहिए, आईटीआई यानी कि वन ईयर ड्यूरेशन वाली, तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। अदरवाइज आपने आईटीआई टू ईयर यानी कि टेंथ पास करके आपने आईटीआई कर रखी है, जो भी टू ईयर की ट्रेड है लाइक इलेक्ट्रिशियन, फिटर हो गया, मशीनिस्ट हो गया, तो आप बिल्कुल इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। सिक्सटी परसेंट मार्क्स आईटीआई में होना ज़रूरी है, याद रखना। दो साल से अगर आपने आई दो साल वाली आईटीआई की है तो बिल्कुल फ्रेशर आईटीआई स्टूडेंट इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट वैकेंसी टेक्नीशियन की है। टेक्नीशियन में इक्कीस हज़ार सात सौ से लेकर उनहत्तर हज़ार एक सौ वाली जॉब है। अठारह से सत्ताईस साल एज लिमिट है। इसमें ट्वेल्थ पास के स्टूडेंट इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। यदि आपने ट्वेल्थ पास के साथ साथ आईटीआई कर रखी है, एक साल वाली ट्रेड लेक जैसे वेल्डर, कारपेंटर, तो भी अप्लाई कर सकते हैं। अदरवाइज आपने आईटीआई दो साल वाली कर रखी है तो बिल्कुल फ्रेशर अप्लाई कर सकते हैं, इलेक्ट्रिशियन फिटर जैसा ट्रेड वाले। ओके गाइस, तो इतनी लंबी क्वालिफिकेशन से ध्यान से देखना, जो भी कैंडिडेट एलिजिबल है अप्लाई कर लेना। यहाँ पर भी आपकी सिलेक्शंस होगी, वो आपकी रिटन एग्जाम के बेस पे ही होगी एंड स्किल टेस्ट के बेस पे। देखो एप्लीकेशन जो भी अप्लाई करना चाहते हैं, एप्लीकेशन फ़ी लगने वाला है जनरल ओबीसी कैंडिडेट्स का, जो कि हज़ार रुपये लगेगा, यार बहुत ज़्यादा है। और E W S, S T, S C जो ये सब कैंडिडेट हैं या फिर पी डब्ल्यू डी के लिए, तो उसके लिए पाँच सौ रुपये एप्लीकेशन फ़ी यहाँ पर रखा गया है। एस बी आई कलेक्ट के ज़रिए आपको पेमेंट है वो करनी होगी। रिटन टेस्ट कहाँ कहाँ होगा इसकी जानकारी यहाँ पर दी गई है और ऑनलाइन फिलअप करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन मौजूद है। देखिए गाइस, इसकी जो फॉर्म है फोर्टीन दिसंबर से स्टार्ट हो चुकी है, यानी कि आज से, और 16 जनवरी 2023 तक लास्ट डेट रखी गई है। एस बी आई कलेक्ट द्वारा पेमेंट जमा करने की इसकी 19 जनवरी तक रखी गई है। तो अप्लाई करना चाहते हैं तो कर सकते हैं यार, फ़ी बहुत ज़्यादा एक हज़ार रुपये आपको किसी किसी को लगता है कम, बट बहुत ज़्यादा है। जो भी कैंडिडेट एलिजिबल हैं ज़रूर अप्लाई करें, और लगता है कि फ़ी ज़्यादा है तो प्लीज़ comment करके ज़रूर बताएं यार। ओके, चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।